हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 2 January 2022 और आज के द हिंदू के इंपॉर्टेंट न्यूज़ को इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे, एनालिसिस करेंगे। आप इसकी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं Telegram से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा parivartan IAS Academy Telegram पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए, आप लोगों का एक जो कमेंट है कि एडिटोरियल पार्ट कब से स्टार्ट होगा, तो पहले हमने प्लानिंग किया था कि 15 January 2022 से शुरू करेंगे, लेकिन वो रीशेड्यूल कर दिया गया कल यानी 3 January 2022 से ही हम एडिटोरियल पार्ट को डिस्कस करेंगे सेपरेट वीडियो के अंदर, ठीक है, क्योंकि इसमें इंक्लूड नहीं होगा, बहुत लेंथी हो जाएगा अदरवाइज वीडियो। सबसे पहले बात करेंगे फ्रंट पेज पे दो तीन इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है और उसका बैकग्राउंड क्या उसके बारे में भी थोड़ा समझेंगे। देश के अंदर कोविड नाइन्टीन केसेस का जो नंबर है वो तेज़ी से इंक्रीज हुआ है, लगभग 20,000 क्रॉस कर चुका है। और इसी के बाद हम देखेंगे अलग-अलग राज्य सरकारों ने कुछ रिस्ट्रिक्शन भी लगा दिए। इवन अगर आप हरियाणा से बिलोंग करते तो आपने पढ़ा होगा कि हरियाणा के अंदर इनिशियल लॉकडाउन जो है लगा दिया गया है। यहाँ पर आप देखेंगे देश के अलग-अलग राज्यों में जो केसेस बढ़े उनमें एक बड़ा नंबर जो ओमिक्रॉन वेरिएंट के बारे में भी माना जा रहा है कि ओमिक्रॉन वेरिएंट जहाँ पर साउथ अफ्रीका और बोत्सवाना से शुरू हुआ था। हालांकि कल हमने ये भी पढ़ा था कि साउथ अफ्रीका ने कंफर्म किया है कि जो ओमिक्रॉन वेरिएंट है उसकी रफ्तार, उसकी पेस जो है कम हुई है, लेकिन अ, अभी भी भारत की सिचुएशन अगर आप ऑब्जर्व करेंगे, भारत एक अलग तरीके का यहाँ पर मल्टी डायमेंशनल कंट्री है, तो यहाँ पर स्पीड और क्योंकि पॉपुलेशन बहुत बड़ी है तो यहाँ पर पॉसिबिलिटी है कि नंबर ऑफ केसेस और ज़्यादा इंक्रीज होंगे आने वाले टाइम में। ये डेटा दिया गया है अलग-अलग राज्यों सरकारों में क्या-क्या हुआ या अलग-अलग राज्यों में कितने केसेस जो है ओमिक्रॉन वेरिएंट के जो कन्फर्म हुए। ये केसेस कोविड के नहीं है, ओमिक्रॉन वेरिएंट के केसेज है। ये जो नंबर ऑफ केसेस है, कितने केस किस राज्य में आ रहे हैं, इनको याद करने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट एक ऑब्जर्वेशन है कि इसका क्या इम्पैक्ट आने वाले टाइम पर पड़ सकता है और देश के, के अलग-अलग राज्यों में, अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट में, अलग-अलग सब डिविजन्स के अंदर लॉकडाउन रिस्ट्रिक्शन इस तरह की चीज़ें होगी और आने वाले टाइम में एग्जाम जो कंडक्ट होने वाले उसके ऊपर इसका क्या असर होगा, वो सारी चीज़ें ऑब्जर्व करी जाएगी। यहाँ पर जो हमारे हेल्थ सेक्रेटरी हैं राजेश भूषण साहब, इन्होंने बताया कि स्ट्रेस ऑन हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर, तेज़ी से अगर केस बढ़ेंगे तो उसका इम्पैक्ट क्या पड़ता है, इसका इम्पैक्ट पड़ता है कि भाई आपके हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर पर असर पड़ेगा। इसको लेकर प्रॉपर प्लानिंग शुरू कर दी सरकार ने कि अगर सिचुएशन ख़राब होती है तो उस सिचुएशन में जितनी भी रिक्वायरमेंट है, चाहे वो हॉस्पिटल्स की हो, बेड्स की हो, ऑक्सीजन की हो, वेंटिलेटर की हो, उसको इंश्योर किया जाए और सारे स्टेट गवर्नमेंट को उसको लेकर लिखा गया है। तो ये एक जानकारी है, बेसिकली एक इन्फॉर्मेशन टाइप में एक न्यूज़ है जो हम डिस्कस कर रहे हैं। इसके बाद जो मेन न्यूज़ है उसके बारे में बात करेंगे।
इसके ठीक नीचे यहाँ पर एक न्यूज़ है जीएसटी को लेकर, और मैं दो तीन दिन से लगातार एक्सप्लेन कर रहा हूँ जीएसटी के बारे में। जीएसटी के बारे में हम लोग फिर से आज पढ़ेंगे ताकि जो नए बच्चे हैं वो भी इसके बारे में जान सकें। गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स को लेकर सरकार जो हर महीने डेटा रिलीज करती है कि एक महीने में total goods and services tax जो है वो कितना कलेक्शन हुआ है, ठीक। तो इसी के बारे में बताया गया कि दिसंबर में एक लाख उनतीस हज़ार सात सौ अस्सी, लगभग लगभग एक लाख तीस हज़ार के आसपास, वन पॉइंट थ्री लाख करोड़, ठीक। इसका मतलब ये है कि पहले अगर आप नवंबर में देखेंगे ये उससे उससे कम हो गया थोड़ा सा, और अगर आप इसको ऑब्जर्व करेंगे प्री पेंडेमिक से थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट देखने को मिलेगा, और 2020 में जब पेंडेमिक थी उसमें भी इम्प्रूवमेंट देखने को मिलेगा। इसका एक बड़ा रीज़न ये भी है कि जो डोमेस्टिक ट्रांजैक्शन है जिसमें इंपोर्ट ऑफ सर्विसेज है, इसके अलावा वो भी इंक्रीज हुई है, और एज़ कंपेयर टू नवंबर 2021 दिसंबर 2021 का जो डेटा है उसमें थोड़ी सी कमी देखने को मिली। अब बात करते हैं जीएसटी बेसिकली है क्या, जीएसटी कैसे फंक्शन करता है और जीएसटी के मेन पॉइंट क्या है। देखिए गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स पर ये जो पीपीटी है मैंने अपने Telegram चैनल पर शेयर करी, वहाँ से भी आप देखेंगे इसको। अगर आप Telegram चैनल पर खोलेंगे उसमें फाइल्स का ऑप्शन आता है, वहाँ पर इसकी पीडीएफ जो आपको अवेलेबल होगी। यहाँ पर ये अपडेटेड यहाँ पर ये दिख रही है एक जनवरी 2018 की, लेकिन मैं आपको एक जानकारी दे दूं, जो अपडेट होती है वो बेसिकली जीएसटी रेट्स के अंदर मोस्टली चेंजेस होते हैं, बाकी कोई इस, इस तरह का कोई चेंज नहीं है। मैं फिर से इसको ब्रीफ में बता दूं पूरे सिनेरियो को। 2006-7 में जब यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर थे उन्होंने एक इनिशियल प्रपोजल दिया था कि देश के अंदर जीएसटी को लागू किया जाए। GST goods and services tax एक इनडायरेक्ट टैक्स है, ठीक है, और 1 अप्रैल 2010 को इस तरीके का प्लानिंग करेगी, लेकिन बहुत डिले हुआ और फाइनली 1 जुलाई 2017 को भारत में ये लागू कर दिया गया। इसके अलावा दो और जानकारी आपको ये पता होना चाहिए कि कॉन्स्टिट्यूशन में जो अमेंडमेंट होते हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो जिसको बोलते हैं, इस ये जो नंबर था 122 था, इंट्रोड्यूस किया गया था, लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे राज्यसभा के अंदर अलग मिलेगा, यहाँ पर एक अलग नंबर मिलेगा। लेकिन जो मेन आपको ध्यान रखना वो ये कि जो ये पास हुआ पूरा बिल जो है एक्ट बना, तो ये बना 101 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में। संविधान में जितने संशोधन हुए हैं उनमें से 101वां जो संविधान संशोधन है वो है जीएसटी के बारे में, ठीक है, ये आप ध्यान रखेंगे। इसके अलावा जीएसटी बेसिकली है क्या, गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स, ये आर्टिकल 366 12 ए भारत के संविधान के आर्टिकल के अंदर भी इसके बारे में डिफाइन किया गया है कि supply of goods and services या दोनों इस कॉन्टेक्स्ट में इनके अलावा एग्जेम्प्टेड किया गया कि कुछ चीज़ें इसके अंदर इंक्लूड नहीं होगी, जैसे कि alcoholic liquor for human consumption, यानी अल्कोहल इसके अंदर अभी भी इंक्लूड नहीं है। गुड्स क्या है, सर्विसेज क्या है, स्टेट क्या है, उसके बारे में बातचीत करेगी।
गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स जब बन रहा था तो अलग अलग देशों से अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन का जो एक एक्सपीरियंस रहा उनका, उससे ऑब्जर्वेशन करेगी, उनसे सीखा गया। जैसे यहाँ पर देखा बताया गया कि चाहे यूरोपियन यूनियन हो, ऑस्ट्रेलिया हो, मलेशिया हो या O E C D organisation of economic जो कंट्रीज़ है उनका जो ऑर्गेनाइजेशन है उनके जो गाइडलाइंस है, जीएसटी है, वैट है, वैल्यू एडेड टैक्सेस, इन सबसे ऑब्जर्वेशन के बाद जो है देश के अंदर जीएसटी लागू किया गया और ये बिल कब पास किया गया वो सारी चीज़ें बताई गई है। इसके अलावा इसमें आ, कुछ आर्टिकल्स यहाँ पर मेंशन होंगे, जैसे कॉन्करेंट जुरिडिक्शन है 246 ए, इसके अलावा सेंटर लेवी कर सकती जीएसटी इंटरस्टेट जीएसटी को आर्टिकल 269 ए। लेकिन इसमें एक जो क्लोज आपको ध्यान रखना है वो ये, इसी एक्ट के अंदर जब ये अमेंडमेंट बना था, ये अमेंडमेंट पास हुआ था, लागू हुआ था, तब इसके अंदर एक क्लोज नंबर 19 था जिसमें ये मेंशन किया गया था कि अगर राज्य सरकारों को पाँच सालों के अंदर जीएसटी लागू होने की वजह से कोई नुकसान होता है तो सेंट्रल गवर्नमेंट जो है कंपनसेशन करेगी। कंपनसेशन का मतलब है उनको नुकसान की जो भरपाई जिसको बोलते हैं वो करेगी। और ये टॉपिक अभी भी न्यूज़ में था, अभी हमने थोड़े दिन पहले पढ़ा था जीएसटी काउंसिल में या यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर का मिनिस्टर जो है उनका दूसरे स्टेट मिनिस्टर जो फाइनेंस डिपार्टमेंट को होल्ड करते हैं उनके साथ कंसल्टेशन हुआ। तो बहुत सारे राज्य चाहते थे कि कोविड नाइन्टीन की वजह से उनको नुकसान हुआ है तो ये जो पाँच साल का पीरियड है 2022 में जून में ख़त्म हो जाएगा, इसको एक्सटेंड कर दिया जाए, लेकिन इस पर अभी कोई सहमति नहीं बनी है। देश के अंदर जीएसटी से पहले इस तरह के आपको टैक्सेस देखने को मिलेंगे, सेंट्रल टैक्स, स्टेट टैक्स, बहुत सारे टैक्सेस आपको देखने को मिलेंगे। लेकिन अगर आप इनमें मेन टैक्स को देखेंगे, जो मेन मेन टैक्स है, जैसे सेंट्रल जो लेवी करता था custom duty, excise duty, service tax, central sales tax, और स्टेट जो लेवी करता था VAT, luxury, electricity, entertainment, entry tax and octroi, ठीक है। अब इनको यूनिफॉर्म कर दिया गया जीएसटी। जीएसटी के अंदर तीन पार्ट होंगे, सेंट्रल जीएसटी, स्टेट जीएसटी या यूटी जीएसटी और इंटर स्टेट जीएसटी, ठीक। अभी कुछ चीज़ें इसके अंदर इंक्लूड नहीं है। पहला अल्कोहल फॉर ह्यूमन कंजप्शन, ये ऐड नहीं होगा। फाइव पेट्रोलियम प्रोडक्ट ऐड नहीं है, crude oil, diesel, petrol, natural gas और एटीएफ। एटीएफ का मतलब होता है एविएशन टर्बाइन फ्यूल, या आप बोल सकते हैं कि जो एयरप्लेन के अंदर फ्यूल यूज़ किया जाता है वो अभी इंक्लूड नहीं होगा। टोबैको इंक्लूड नहीं है। एंटरटेनमेंट टैक्स जो कि लोकल बॉडीज़ के द्वारा लगाया जाता है वो अभी इंक्लूड नहीं है। इसका एक मेन एक बॉडी है जो डिसीजन लेती है जीएसटी के बारे में कि रेट कितनी रखनी है, कितनी चेंज करनी है, वो आर्टिकल 279 के अंदर मेंशन है, जिसका नाम है जीएसटी काउंसिल, ठीक। इसको चेयर करते हैं union finance minister, vice chairperson जो होगा, जो अलग अलग राज्य होते हैं उनमें से ही चुना जाता है। और मेंबर में आप देखेंगे मिनिस्टर ऑफ स्टेट होंगे, finance. यहाँ पर जो वर्ड यूज़ किया गया मिनिस्टर ऑफ स्टेट, इसका मतलब मैंने बताया भी था, फिर मैं रिपीट कर रहा हूँ। देखिए, सेंट्रल लेवल पर जो मिनिस्ट्री होती है, खासकर जो कैबिनेट मिनिस्ट्री जिसको बोलते हैं, कैबिनेट मिनिस्ट्री बड़ी मिनिस्ट्री होती है, तो उसमें बहुत सारे डिपार्टमेंट होते हैं, उनको सपोर्ट करने के लिए कुछ मिनिस्टर ऑफ स्टेट बनाए जाते हैं, यानी उनको कुछ डिपार्टमेंट को सपोर्ट करने के लिए या कैबिनेट मिनिस्टर को सपोर्ट करने के लिए ये जो है बनाए जाते हैं। इसके अलावा यहाँ पर एक इंडिपेंडेंट चार्ज भी आता है कि वो कैबिनेट से अटैच नहीं है, एक इंडिपेंडेंट मिनिस्ट्री है, लेकिन वो छोटी मिनिस्ट्री है, कैबिनेट के अंदर इंक्लूड नहीं है। अलग अलग राज्यों के फाइनेंस या टैक्सेशन मिनिस्टर होंगे। कोरम यानी जो डिसीजन लिया जाएगा उसमें पचास परसेंट की भागीदारी होनी चाहिए। राज्य सरकारों का वेटेज दो तिहाई होगा और सेंट्रल गवर्नमेंट का वेटेज जो है वो एक तिहाई होगा। डिसीजन जो लिए जाएंगे सेवेंटी फाइव परसेंट मेजोरिटी से लिए जाएंगे। काउंसिल बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजन ले सकती है कि जीएसटी में जो लॉज है, रूल्स है, रेट है, उनको चेंज करने की रिकमेंडेशन जो है वो कर सकती है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट ये टॉपिक था जिसके बारे में हमने डिटेल से पढ़ा। मैं रिपीट कर रहा हूँ, GST is one of the favourite topic, पिछले एक दो सालों से न्यूज़ में है और अभी मेंस होने वाला है, तो पॉसिबिलिटी कि जीएसटी को लेकर आपसे सवाल जो पूछे जाए तो इन इस तरह की बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको मदद करने वाली है। इसके बाद राइट हैंड साइड हम लगातार पिछले एक वीक के आसपास से पढ़ रहे हैं फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट, और यहाँ पर एक न्यूज़ आई है, तो आज हम फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट के बारे में भी थोड़ा सा पढ़ेंगे अगले दो मिनट के अंदर ही कि एफसीआरए में छः हज़ार ऐसे एनजीओ है जो लैप्स कर जाएंगे। ये एफसीआरए यानी फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट का मतलब क्या है, इसके बारे में मैंने एक पीडीएफ जनरेट करी है, किसके थ्रू, द हिंदू की पीडीएफ है, उसके बारे में थोड़ा पढ़ेंगे ये बेसिकली है क्या, ठीक है। तो ये सितंबर के आसपास दो हज़ार बीस की पीडीएफ है, लेकिन इसमें अच्छी जानकारी दी गई तो मैंने जनरेट करी है। तो यहाँ पर बताया गया अब तक की स्टोरी क्या है कि यहाँ पर ये छोड़ दीजिए कि कितने एनजीओ की पुरानी इन्फॉर्मेशन है, लेकिन जो मेन चीज़ है यहाँ पर आ जाइए। फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट का मतलब है कि फॉरेन डोनेशन होगा उसको ये रेगुलेट करेगा, और अगर आप कंट्री कोई फॉरेन से इंडिया के एनजीओ को एक तरीके से कहीं ना कहीं कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं, इसमें एक वर्ड मेंशन किया गया है, इस तरह के डोनेशन जो है भारत की इंटरनल सिक्योरिटी को जो है नुकसान नहीं पहुंचाने चाहिए, ये इंश्योर किया गया। पहली बार नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में लाया गया, फिर दो हज़ार दस में अमेंडमेंट हुआ, उसके बाद अलग-अलग टाइम पर अमेंडमेंट हुआ। लेटेस्ट अमेंडमेंट दो हज़ार बाईस, अ, दो हज़ार बीस में हुआ था और इसमें काफ़ी ज़्यादा रूल्स को स्ट्रिक्ट कर दिया गया है। इसके अंदर ये मेंशन किया गया है कि भाई आपका रजिस्ट्रेशन आपको करवाना पड़ेगा अगर आप, अ, फंडिंग ले रहे हैं, ठीक है, एसोसिएशन, ग्रुप, एनजीओ जो भी है, और आपको रजिस्ट्रेशन करवाना है। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर इसके लिए एक रिस्पॉन्सिबल मिनिस्ट्री होगी या नोडल मिनिस्ट्री होगी। इसके अलावा आप कंट्रीब्यूशन ले सकते हैं social, education, religious, economic and culture purpose के लिए। आपको इनकम टैक्स में आप एनुअल रिटर्न करना पड़ेगा। इसके अलावा आपको अंडरटेकिंग करनी पड़ेगी कि जो भी आप फॉरेन फंड लेंगे ये भारत की सोवरेनिटी और इंटीग्रिटी को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। सोवरेनिटी का मतलब होता है संप्रभुता। संप्रभुता का सिंपल सा मतलब ये होता है कि हमारा देश एक स्वतंत्र कंट्री है और अपने डिसीजन, अ, अपने तरीके से लेगा, यानी हम अपने डिसीजन को लेने के लिए बिल्कुल स्वतंत्र होंगे। और इंटीग्रिटी का मतलब होता है अखंड, यानी देश को किसी भी प्रकार से अगर तोड़ने का, उसको, अ, नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेगी, उस केस में ये जो आपको लाइसेंस दिया जाएगा तुरंत जो है वो सीज किया जा सकता है या आपके अकाउंट को फ्रीज करके आपके लाइसेंस को इमीडिएटली जो है वो सस्पेंड किया जा सकता है। इसके अलावा कौन है जिनको आप डोनेशन नहीं मिल सकता, यानी किन लोगों को डोनेशन इसके अंदर नहीं मिल सकता, वो भी बताया गया है। देखिए यहाँ पर ये बताया गया है कि मेंबर ऑफ लेजिस्लेचर, यानी आप एमएलए एमपी है आप नहीं ले सकते, पॉलिटिकल पार्टी नहीं ले सकती, गवर्नमेंट ऑफिशियल, जजेज एंड मीडिया पर्सन ये इससे नहीं ले सकते। लेकिन 2017 में सरकार ने क्या किया, एक फाइनेंस बिल लाया गया और इसमें 1976 का एक कानून था कि पॉलिटिकल पार्टियां फॉरेन से फंडिंग नहीं ले सकती, लेकिन अब ये थोड़ा सा चेंज कर दिया गया कि अगर कोई फॉरेन कंपनी है जिसमें इंडियन होल्ड जो है 50% से ज़्यादा है या उससे, अ, 50% या उससे ज़्यादा है, उस कॉन्टेक्स्ट में पॉलिटिकल पार्टी जो है फंडी, फंडिंग ले सकती है। ये एक जानकारी आपको मिलेगी फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट में। सिंपल सा मतलब ये है कि भाई जितने भी आप फॉरेन फंडिंग लेंगे एनजीओ या एसोसिएशन में, आपको रजिस्ट्रेशन करवाना है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर के अंदर आपको लाइसेंस लेना है। अगर आप किसी भी रूल्स एंड रेगुलेशन का वॉयलेट करेंगे तो आपके अकाउंट को के ऊपर लिमिटेशन लगाई जा सकती है, आपके लाइसेंस को रिन्यू नहीं किया जाएगा। ये एक सामान्य सी जानकारी है फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट को लेकर, ठीक है। इसके अलावा एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर असम के, अ, चीफ मिनिस्टर साहब ये बोल रहे हैं कि एक पैनल बनाया गया नागालैंड को लेकर, नागालैंड के अंदर अफस्पा हटेगा कि नहीं हटेगा, जिसको लेकर डिबेट है, और आर्म्ड फोर्सेज का जो स्पेशल पावर एक्ट है इसको लेकर ही ये पूरी की पूरी सिनेरियो है। अभी आपको याद होगा एक कमेटी बनाई गई है कि नागालैंड के अंदर हटेगा या नहीं हटेगा इसको लेकर, और इसमें 45 डेज़ के अंदर ये रिपोर्ट करनी है, उसी के बारे में जानकारी यहाँ पर असम के सीएम साहब दे रहे हैं कि इसके बारे में डिसीजन लिया जाएगा। और 45 डेज़ के अंदर ये पैनल को, अ, बोला गया कि आप 45 दिन के अंदर अंदर रिकमेंडेशन करिए कि नागालैंड की सिचुएशन को ऑब्जर्व करते हुए वहाँ पर अफस्पा लागू करना है कि नहीं करना है। लेकिन उससे ठीक पहले 6 महीने का एक्सटेंशन जो है वो दे दिया गया। लोग काफ़ी नाराज़ हैं वहाँ के, अगर आप देखेंगे ट्राइबल, अ, कम्युनिटी और बहुत सारे नागालैंड के सामान्य नागरिक, पॉलिटिकल लीडर्स भी एक्सटेंशन को लेकर नाराज़ है। और नागालैंड भारत के लिए, अ, कहूँगा कि अहम स्टेट है, ज्योग्राफिकल लोकेशन बहुत क्रूशियल है नागालैंड की।
तो आने वाले टाइम में armed forces special power act 1958 को हटाया जाएगा, नहीं हटाया जाएगा, ये कुछ एक तरीके से देखने को मिलेंगे। अगर आपको लगे, आपको लगता है कि इस आर्टिकल में, इस तरह के एक्ट में क्या होगा स्पेसिफिक, तो आप किसी भी एडिट आर्टिकल जो एक्ट होता है उसके बेसिक इन्फॉर्मेशन, उसकी डेफिनेशन को थोड़ा सा ब्रेक करिए। आर्म्ड फोर्सेस स्पेशल पावर यानी सिक्योरिटी फोर्सेस को यहाँ पर स्पेशल पावर होगी सर्च करने के मामले में, इंक्वायर करने के मामले में, अरेस्ट करने के मामले में, वो इसको कहीं ना कहीं कनेक्ट करके देखा जाता है। तो ये फ्रंट पेज जो है कंप्लीट हो चुका है। अब आप लोगों के सामने एक सवाल ये है, सवाल आपको नीचे कमेंट करना है, देश की, देश के किन राज्यों की जो ज्योग्राफिकल लोकेशन है या बाउंड्री है वो म्यांमार से लगती है, वो आप नीचे कमेंट करेंगे। जब नागालैंड का जिक्र हो रहा है, नागालैंड के बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं, तो हमें ये भी पता होना चाहिए कि देश के किन किन राज्यों की जो ज्योग्राफिकल बाउंड्री है वो म्यांमार के साथ टच होती है, नीचे कमेंट करेंगे। इसके बाद पेज नंबर एट पर अगर हम बात करें, पेज नंबर एट पर एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन जो हमें पढ़नी है। प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो एक तरीके से एक साल में तीन जो इंस्टॉलमेंट होती है जो पीएम किसान सम्मान निधि योजना के थ्रू दी जाती है उसको रिलीज़ किया था। लेकिन हमें थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन ये पता होना चाहिए कि पीएम जो किसान निधि है या सम्मान निधि है, किसान सम्मान निधि, इसके बारे में इस स्कीम का क्या इनिशिएटिव है उसके बारे में थोड़ा पढ़ेंगे और अब तक टोटल कितनी अमाउंट हमने खर्च करी है। तो यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर साहब ने लगातार बताया कि बहुत सारे इकोनॉमिक इंडिकेटर हैं जो ये शो करते हैं कि देश के अंदर इकोनॉमिक रिवाइवल जो हुआ है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट में हुआ हो, जीएसटी में हुआ हो, ग्रोथ रेट जो लगभग एट परसेंट के आसपास है, यूनिकॉर्न जो है फोर्टी टू फर्म देखने को मिली, ये सारी चीज़ें तो है एक तरीके से गवर्नमेंट के पर्सपेक्टिव से। अब बात करेंगे मेन जो चीज़ें हैं कि इस पीएम किसान सम्मान निधि या सम्मान निधि का क्या इनिशिएटिव है। यहाँ पर देखिए, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि पीएम किसान, ये एक स्कीम है जो फाइनेंशियली बेनिफिट करती है। फार्मर्स को छः हज़ार रुपये मिलते हैं हर साल और तीन इंस्टॉलमेंट में मिलते हैं, मतलब चार चार महीने में दो दो हज़ार रुपये उनके अकाउंट में ट्रांसफ़र किए जाते हैं। इनके अलावा एक टॉपिक जो काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहता है वो है फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन। देखिए ये जो ऑर्गेनाइजेशन है ये बेसिकली किसानों की या फार्मर्स की जो इनपुट कॉस्ट है यानी जो लागत है उसको कैसे कम कर सकते हैं उसके बेटरमेंट को लेकर काम करते हैं। और यहाँ पर अभी तक बताया गया कि इस स्कीम के अंडर अब तक जो है एक पॉइंट एट लाख करोड़ यानी लगभग लगभग आप देखेंगे इसमें वन पॉइंट एट लाख करोड़ जो है रुपए इसमें ट्रांसफ़र करेंगे इस स्कीम के अंडर। तो ये स्कीम काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। टू थाउजेंड नाइनटीन में ये जो बजट अनाउंसमेंट हुआ था उसके अंदर इस स्कीम के बारे में अनाउंसमेंट हुआ था। तो एग्रीकल्चर वो टॉपिक है जो पिछले दो तीन सालों से UPSC का one of the favourite topic रहा है और आने वाले टाइम में भी दो हज़ार बाईस, क्योंकि अब शुरू हो चुका है, दो हज़ार बाईस में भी UPSC civil service prelims as well as mains में एग्रीकल्चर को लेकर डायरेक्ट और इनडायरेक्ट आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे।
इसके बाद पेज नंबर टेन जो है, इस पेज नंबर टेन पे आपको छोटी-छोटी जानकारियाँ मिलेगी। वो ये, सबसे पहले आप लेफ्ट हैंड बिल्कुल एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, वी एस पठानिया साहब जो है ये कोस्ट गार्ड के चीफ बन चुके हैं और ट्वेंटी फोर्थ डायरेक्टर जनरल होंगे इंडियन कोस्ट गार्ड के, और दिसंबर थर्टी फर्स्ट से इन्होंने अपना चार्ज जो है वो टेक ओवर किया है। तो इनके बारे में बताया गया और इनके बारे में थोड़ा सा बताया गया कि इनकी एक स्पेशलाइजेशन है सर्च एंड रेस्क्यू में, खासकर जो यूएस कोस्ट गार्ड में के साथ जो ऑपरेशन हुआ था उस कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पर इनके बारे में बताया गया। ये जस्ट एक फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है। UPSC सिविल सर्विस में शायद कम पॉसिबिलिटी है, लेकिन दूसरे जो एग्जामिनेशन होते हैं वन डे एग्जामिनेशन, वहाँ पर इस तरह की न्यूज़ के बारे में, इस तरह की बेसिक इन्फॉर्मेशन जो अपॉइंटमेंट के एक टॉपिक है वहाँ पर सवाल पूछे जा सकते हैं। तो ब्रीफ में इसको कंक्लूड करेंगे। इसके बाद यहाँ पर बात करेंगे अफ़गानिस्तान को लेकर, इंडिया और अफ़गानिस्तान के बायलैटरल रिलेशन किस तरीके से होंगे और ये बायलैटरल रिलेशन या द्विपक्षीय संबंध आफ्टर तालिबान टेक ओवर, यानी तालिबान ने जो एक तरीके से पूरे अफ़गानिस्तान पर कब्जा किया है उसके बाद किस तरीके से होंगे उसको लेकर डिबेट है। देखिए मैं आपको बता दूं, इससे पहले 1996 और 2001 के बीच में जब अफ़गानिस्तान में तालिबान का रूल था तब भी बहुत ही कम कंट्रीज़ ने उनको रिकॉग्नाइज़ किया था, और 2022 अब शुरू हो चुका है, एक भी ऐसी कंट्री नहीं है जिन्होंने अफ़गानिस्तान की गवर्नमेंट को रिकॉग्नाइज़ किया है। और लेकिन कई इश्यू ऐसे होते हैं, भले आप गवर्नमेंट को रिकॉग्नाइज़ करें न करें, और भारत जो है वो ह्यूमैनिटेरियन मदद वहाँ पर पहले भी करता रहा और अभी भी कर रहा है। और इसके पीछे दो बड़ी वजह है, मैं आपको बताऊंगा क्यों भारत के लिए ज़रूरी भी है और इम्पोर्टेंट भी है। देखिए यहाँ पर बताया गया कि इंडिया ने पाँच लाख डोजी जो कोवैक्सीन की गिफ्ट करी है अफगानिस्तान को। यहाँ पर जो वर्ड यूज़ किया गया इसको ध्यान रखिए, ये गिफ्ट है, ठीक, हमें हम कोई कमर्शियल सेल नहीं कर रहे हैं, ये गिफ्ट होगा। गिफ्ट का मतलब है टोटली फ्री, ठीक। तो ये यहाँ पर ये कंसाइनमेंट है, ये यहाँ पर देखने को मिलेंगे। और इसमें पाकिस्तान जो है लगातार ये कोशिश कर रहा है कि भाई इंडिया किसी भी न किसी तरीके से अफ़गानिस्तान वाले टेरिटरी के अंदर एंटर नहीं होना चाहिए, वो रिस्ट्रिक्ट कर रहा है। कई बार क्या होता है, जैसे हम अगर यहाँ पर गेहूं या वीट को हम सप्लाई कर रहे हैं तो उसको रास्ते को ब्लॉक करने की कोशिश कर रहे हैं, इस तरह की चीज़ें हो रही है। लेकिन भारत ने क्या किया, अल्टरनेट रूट लिया, ईरान के थ्रू जो है वो अफ़गानिस्तान के अंदर भेजी गई और ये बहुत इंपॉर्टेंट थी। और अफ़गानिस्तान के जो परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव डेजिग्नेट हैं यूनाइटेड नेशन में, उन्होंने भारत का धन्यवाद भी किया। और इसके अलावा Pakistan, Iran, UAE, China, Russia और कतर, ये कंट्री जो है वहाँ पर लगातार मेडिकल सप्लाई और जो है वो अफ़गानिस्तान में भेज रही है। इन्हीं सब चीज़ों के बारे में बताया गया। अफ़गानिस्तान मैं ये कहूँगा कि इस टाइम पे वर्स्ट इकोनॉमिक क्राइसिस तो है ही, ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस तो है ही, इनके अलावा वहाँ पर बड़े लेवल पर जो है वो हेल्थ क्राइसिस भी हो चुका है और वहाँ का जो हेल्थ सेक्टर है वो एग्जॉस्ट हो चुका है, यानी लगभग लगभग आप बोल सकते हैं समाप्ति की कगार पर पहुँच चुका है और ये मदद काफ़ी इंपॉर्टेंट है। लेकिन ये मदद भारत क्या डायरेक्ट करेगा, इसको लेकर एक इन्फॉर्मेशन दी गई कि ये भारत जो है यूनाइटेड नेशन की जो एजेंसीज होती है, यूएन की एसोसिएट बहुत सारी एजेंसीज होती है, जैसे डब्ल्यू एच ओ के भी उसी का एक एसोसिएट पार्ट है, इनके थ्रू जो है मदद करता है। इसके अलावा एफ ए ओ है, ये बहुत सारी एजेंसी जो इनके साथ काम करती है उनको भारत सपोर्ट करेगा या भारत उनको ये सौंप देगा और उसके बाद जो इसको इम्प्लीमेंटेशन कैसे करना है वो यूनाइटेड नेशन की एजेंसीज करेगी। मैं अभी आपको बताता हूँ अफ़गानिस्तान हमारे लिए इतना इम्पोर्टेंट क्यों है। देखिए, अफ़गानिस्तान में अगर चीज़ें बिगड़ जाती है या बहुत ज़्यादा सिचुएशन ख़राब हो जाती है तो इसका रिज़ल्ट क्या होगा। पहला रिज़ल्ट ये होगा कि इस कंट्री के अंदर रिफ्यूजी क्राइसिस होगा और रिफ्यूजी क्राइसिस होगा तो क्या होगा, इस पूरे रीजन पर इम्पैक्ट करेगा। ठीक, दूसरा, अगर सरकार फेल कर जाती है किसी भी कंट्री में तो वहाँ पर टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन जो बहुत ज़्यादा एक्टिव हो जाएंगे और भारत की इंटरनल सिक्योरिटी के लिए वो एक डेफिनेटली एक थ्रेट होगा। भारत लगातार इसी को लेकर सबमिट कर रहा है कि इंटरनल सिक्योरिटी को लेकर जो है वो इश्यू नहीं होना चाहिए, तो ये एक बड़ी वजह है। और मैं आपको एक लोकेशन जो है दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे पाकिस्तान का जो क्वेटा और अफगानिस्तान का जो कंधार है, इस बाउंड्री पर, इस आप इस रूट पर चले जाएंगे तो यहाँ पर आपको चमन नज़र आएगा और इसके ठीक अफगानिस्तान साइड जो है स्पिन बुल्दाक करके ये दोनों एरिया माना जाता है। और ये जो स्पिन बुल्दाक वाला जो रीजन है, ये तो इवन अभी रिपोर्ट आई थी, ग्रीस का कोई रिपोर्टर था वो बता रहे थे कि यहाँ पर बड़ी संख्या में जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है वो आपको एक्टिव नज़र आएंगे। और अगर आप स्पिन बुल्दाक के बारे में थोड़ा पढ़ेंगे, सर्च करेंगे तो बड़ी संख्या में यहाँ पर वेपन आपको, जैसे हमारे यहाँ वेजिटेबल्स की मार्केट होती है, यहाँ पर वेपन की मार्केट भी नज़र आएगी। यानी गवर्नमेंट कहीं ना कहीं इस रीजन में फेल कर, कर रही है इस पर्टिकुलर अफगानिस्तान के अंदर। इसके अलावा यहाँ पर अगर अफ़गानिस्तान फेल में फेल कर जाती है चीज़ें तो दिक्कत भारत के लिए ये है कि हम हमारा एक प्लानिंग है कि international north south transport corridor के अंदर हम लोग सेंट्रल एशिया तक पहुँचे तो वहाँ तक हमें इसकी कंट्री की थोड़ी मदद की रिक्वायरमेंट थी कि हम यहाँ से एंटर करें। तो एक ये भारत की जो एंगेजमेंट है उसको लेकर ये चैलेंज होगा। और एक और फोर्थ मैं कहूँगा कि जियोपॉलिटिक्स के हिसाब से चाइना और पाकिस्तान की अगर यहाँ पर बहुत ज़्यादा एंगेजमेंट होगी तो भी भारत के लिए चैलेंज है। इसलिए भारत यहाँ पर ह्यूमैनिटेरियन जो मदद कर रहा है उसके पीछे एक तो डेफिनेटली एक अच्छी नीयत है, ये सही है, बट इसके पीछे बहुत सारे फैक्टर होते हैं। जियोपॉलिटिक्स में बहुत सारी चीज़ें ऑब्जर्व करी जाती है और उसके बेसिस पर ये डिसीजन जो है वो लिए जाते हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है अफगानिस्तान, अफगानिस्तान की ज्योग्राफिकल लोकेशन और अफगानिस्तान में जो चीज़ें हो रही है उस पर नज़र रखना ताकि भारत की इंटरनल सिक्योरिटी पर उसका नेगेटिवली इम्पैक्ट ना पड़े। इसके अलावा बहुत छोटी-छोटी जानकारी आपको देखने को मिलेगी और ये जानकारी ऐसे जैसे यहाँ पर मेंशन किया गया है, सुंदरबन टाइगर रिजर्व नेशनल पार्क के बारे में बताया गया है कि सुंदरबन में कुछ टाइगर जो है वो पर्टिकुलर एरिया से बाहर आ रहे हैं और वो लोगों पर अटैक कर रहे हैं, या एक तरीके से वो एक जो टाइगर रिजर्व की जो रिस्ट्रिक्टेड एरिया है उससे कहीं ना कहीं बाहर आ जाते हैं। तो सुंदरबन के बारे में थोड़ा सा पढ़ेंगे। एक जो वर्ड मेंशन किया गया स्ट्रिप्ड, इसके, इसके बाद भी हम लोग थोड़ा पढ़ेंगे क्या है स्ट्रिप्ड बेसिकली। यहाँ पर आप देखेंगे सुंदरबन की ज्योग्राफिकल लोकेशन। सुंदरबन जो है यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क और टाइगर रिजर्व है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है सुंदरबन के बारे में। इसके अलावा देश के अंदर बहुत सारे टाइगर रिजर्व को जो है नोटिफाई किया गया है, उनके बारे में भी थोड़ा सा पढ़ेंगे। इसके अलावा यहाँ पर एक वर्ड मेंशन किया गया स्ट्रिप, ठीक। UPSC ने आई थिंक 2015 या 16 में एक क्वेश्चन पूछा था एम स्ट्राइप्स करके कि एम स्ट्राइप्स जो है किससे रिलेटेड है, किसके कंजर्वेशन से या किसको ऑब्जर्वेशन को लेकर ये आ, न्यूज़ में रहता है। तो एम स्ट्राइप्स बेसिकली स्ट्राइप्स क्या होते हैं, पट्टी। यहाँ पर आप देखेंगे टाइगर पर ये आपको पट्टियाँ नजर आएगी, इसी को बोलते हैं एम स्ट्राइप। टेक्नोलॉजी के थ्रू इनको मॉनिटर करना, इनके पॉपुलेशन को ऑब्जर्वेशन करना था। तो ये न्यूज़ में रहा था 2015 या 16 के आसपास UPSC सिविल सर्विस प्रीलिम्स में ये सवाल पूछा गया था। अच्छा, आप लोगों के लिए एक सवाल ये है कि देश के अंदर इस टाइम टोटल टाइगर रिजर्व कितने हैं, यानी कुल कितने बाघ संरक्षित क्षेत्र हैं, ये आप नीचे कमेंट करेंगे। और जो लेटेस्ट है यानी 2020-21 में जो बने हैं लेटेस्ट, वो कौन-कौन से हैं, किन राज्यों के अंदर हैं, वो भी आप नीचे कमेंट करेंगे। तो ये दो सवाल अभी तक आप लोगों के लिए है, इनके बारे में ज़रूर देखिए, पूरी लिस्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कई बार UPSC की अगर हम आप थोड़ा सा बैकग्राउंड देखेंगे 2017 के बाद का जो पैटर्न है वो खासकर environment, ecology, biodiversity, agriculture, economy, ये उसके फेवरेट टॉपिक रहे जिस पर सवाल का जो नंबर है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हुआ है। इसके बाद वर्ल्ड अफेयर में बात करें, दुनिया में क्या चीज़ें चल रही है और क्या इसका इम्पैक्ट हो सकता है उसके बारे में पढ़ेंगे। अभी तक हम लगातार पढ़ रहे हैं कि यूएस और रशिया के बीच में जो इशू है उसी के बारे में फिर से बताया गया है। यहाँ पर मैं फिर आपको रिपीट कर दूं कि पूरा सिनेरियो हुआ क्या है। देखिए, यूक्रेन एक इम्पॉर्टेंट कंट्री है और यूक्रेन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर उसकी ज्योग्राफिकल लोकेशन, एक सेकेंड, ये वाली, ठीक है। तो यूक्रेन में अभी जो सिचुएशन उसको लेकर ही दोनों कंट्रीज़ के बीच में इशू है। मैं रिपीट कर दूं ब्रीफ में ही, यूक्रेन का जो ये वाला पार्ट है, जो साउथ ईस्ट पार्ट पार्ट जिसको बोलते हैं, इसको बोलते हैं डोनबास रीजन, ठीक है। इसके आसपास जो रशियन टेरिटरी है, यहाँ पर इन्होंने एक लाख की फोर्स खड़ी कर दी है। तो वेस्टर्न कंट्री यूएस को या नाटो ग्रुप को ये लगता है कि भाई ये इसको इन्वेड कर सकते हैं, क्योंकि इससे पहले क्रीमिया एक इनका पार्ट होता था, उसको रशिया इन्वेड कर चुका है। हालांकि उसके बाद रशिया पर बहुत ज़्यादा सैंक्शन भी लगे हैं। अब दोनों कंट्री इसी चीज़ को लेकर जो है वो एक दूसरे के सामने है। यहाँ पर रशिया की बात करें, रशिया बोल रहा है कि भाई यूक्रेन नाटो का पार्ट नहीं होना चाहिए और यहाँ पर एक्सपेंशन नहीं होगा कोई, यहाँ पर जैसे ब्लैक सी में कोई एक्सरसाइज नहीं होनी चाहिए, आप हमारी सिक्योरिटी को थ्रेट मत करिए। वेस्टर्न कंट्री ये बोल रही है कि अगर यूक्रेन को इन्वेड किया या करने की कोशिश करी तो रशिया पर जो सैंक्शन होंगे वो बहुत भारी होंगे। लेकिन उन सब के बीच में एक इम्पोर्टेंट मीटिंग होगी इनके ऑफिशियल्स की, आई थिंक दस या बारह जनवरी के आसपास, वहाँ पर ये कंसल्टेशन करेंगे, कुछ चीज़ें जो सॉर्ट आउट जो हो सके इसके बारे में बात करेंगे। और इसी फायरिंग में आप देखिए, इस टेंशन के बीच में एक यूक्रेनियन सोल्जर जो है उसकी डेथ भी हुई है रशिया और यूक्रेन के इस इशू को लेकर, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर एक अच्छी न्यूज़ मैं ये कहूँगा कि अब तक हम पढ़ते थे कि जो नॉर्थ कोरिया के लीडर है किम जोंग उन, ये जो न्यूज़ में रहते हैं वो किसकी वजह से रहते हैं, वो रहते हैं कि नॉर्थ कोरिया में इन्होंने मिसाइल को टेस्टिंग करी, चाहे बैलिस्टिक मिसाइल हो या दूसरी मिसाइल्स हो। लेकिन एक अब अच्छी एक न्यूज़ ये आई है कि focus on economy food production for 2022, Kim Jong Un ने ये डिक्लेयर किया है कि उनका 2022 में जो फोकस है इकोनॉमी फूड प्रोडक्शन को लेकर रहने वाला है। अगर आप देखेंगे नॉर्थ कोरिया की, भले ही DEFENCE में नॉर्थ कोरिया काफ़ी इंप्रूवमेंट किया है, बट अगर आप ग्राउंड पे वहाँ कर पावर्टी का डेटा को लेकर हो या अलग-अलग इंडिकेटर्स को देखने को मिले, हालांकि बहुत सारी एजेंसीज को वहाँ एक्सेस ही नहीं है तो बेसिक इन्फॉर्मेशन नहीं है, लेकिन माना जाता है काफ़ी ज़्यादा ह्यूमैनिटेरियन वहाँ पर क्राइसिस है। यहाँ पर इन्होंने पेंडेमिक के बारे में बताया गया, पहले तो ये बोलते थे कि वहाँ पर कोई केस नहीं है, लेकिन ये बताया कि पेंडेमिक को हम टैकल करेंगे। फॉरेन पॉलिसी के बारे में बहुत ज़्यादा नहीं मेंशन किया, लेकिन इन्होंने ये भी कहा है कि भाई हम यहाँ पर मिलिट्री कैपेबिलिटीज़ को बढ़ाते रहेंगे, इंप्रूवमेंट करते रहेंगे, क्योंकि इस पेनिनसुला की जो ज्योग्राफिकल कंडीशन है उसको हम इंटरनेशनल सिचुएशन के अकॉर्डिंग अपनी मिलिट्री रूल्स को भी इम्प्रूवमेंट करेंगे या मिलिट्री डेवलपमेंट जो होंगे उनको इम्प्रूवमेंट करेंगे। तो नॉर्थ कोरिया की आपको एक विजिट करवा के लाएंगे। नॉर्थ कोरिया डेफिनेटली एक अच्छी कंट्री भी है और बुरी भी हो सकती है कुछ कंट्री देशों के लिए, लेकिन भारत के अगर आप बात करेंगे नॉर्थ कोरिया के साथ रिलेशन की, तो भारत यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ह्यूमैनिटेरियन असिस्ट करता है, तो बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं है इंडिया को अगर आप बायलैटरल रिलेशन के, हालांकि बहुत ज़्यादा एंगेजमेंट भी नहीं है, ये भी सही है। लेकिन नॉर्थ कोरिया की ज्योग्राफिकल लोकेशन को आप ऑब्जर्व करिए, सी ऑफ जापान या ईस्ट सी, येलो सी, ऊपर चाइना, इसके थोड़ा सा बिल्कुल अगर आप देखें नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट में, जो व्लादिवोस्टोक वाला रीजन है रशिया का, यहाँ पर इसकी बाउंड्री लगेगी और इसके ठीक नीचे जो आएगा साउथ कोरिया, ठीक। प्योंगयांग नॉर्थ कोरिया की कैपिटल है और साउथ कोरिया की जो कैपिटल है वो शोल या श्योल इसको बोलते हैं, ये इसकी कैपिटल होगी। तो नॉर्थ कोरिया काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहता है, खासकर DEFENCE के मामले में न्यूज़ में रहता है। बट अभी जो न्यूज़ आई वो थोड़ी सी डिफरेंट आपको देखने को मिलेगी। किम जोंग उन जो कि यहाँ के सुप्रीम लीडर हैं, ठीक। इसके अलावा इसी पेज पर वर्ल्ड अफेयर में यहाँ पर आप देखेंगे एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन ये है, आप देखेंगे 2021 में काफ़ी इंपॉर्टेंट एक समिट हुई थी United Nation Framework Convention on Climate Change को लेकर, COP number 26, conference of party number 26, और वो कहाँ पर हुई थी? यूनाइटेड किंगडम के अंदर, ठीक है। इन सब चीज़ों के बीच में एक और डिबेट शुरू हो गई यूरोपियन यूनियन में। यूरोपियन यूनियन का मतलब क्या है? यूरोप के 27 कंट्री का एक ग्रुप है, ब्लॉक है, जिससे ब्रिटेन अलग हो गया था, पहले 28 थे, अब ये 27 हो चुके हैं। तो यहाँ पर क्या न्यूक्लियर गैस एनर्जी को ग्रीन टैग के अंदर इंक्लूड किया जाए न किया जाए, इसको लेकर इस ग्रुप के अंदर ये काफ़ी ज़्यादा डिबेट है। मैं ये कहूँगा कि अगर आसियान ग्रुप बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल है, इंटरकनेक्टेड है, तो ये ग्रुप जो है इसमें काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन भी नज़र आएगा। हालांकि ये सक्सेसफुल है, इसमें कोई डाउट नहीं है, बट काफ़ी ज़्यादा कन्फ्लिक्ट आपस में ही नज़र आता है। तो यूरोपियन यूनियन ये भी हो सकता है कि ये कंट्री यहाँ पर बहुत ज़्यादा है, एक 10 कंट्री के बीच में और 27 कंट्री में बहुत ज़्यादा अंतर भी होता है। यहाँ पर बताया गया यूरोपियन यूनियन प्लानिंग कर रहा है कि वो न्यूक्लियर पावर को या नेचुरल गैस को क्या ग्रीन एनर्जी के अंदर उसको टैग करे ना करे, इसको लेकर डिबेट है। और इसमें अगर हम बात करें, यूरोपियन यूनियन ने प्लानिंग करे कि भाई क्लाइमेट चेंज से हम लोग फाइट करेंगे, जो एमिशन होता है उसको कहीं ना कहीं सॉर्ट आउट करेंगे। अगर ये अप्रूवल हो जाता है तो इसका मतलब ये है कि 2023 से लागू हो जाएगा कि न्यूक्लियर पावर और जो नेचुरल गैस है ये भी कहीं ना कहीं इसमें इंक्लूड हो जाएंगी। कुछ कंट्रीज़ का विरोध करती है। फ्रांस की बात करें, वहाँ पर बहुत ज़्यादा न्यूक्लियर पावर प्लांट है, काफ़ी ज़्यादा एनर्जी सोर्स का एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इसके अलावा ऑस्ट्रिया इसका विरोध करता है, ठीक है। जर्मनी जो है वो काफ़ी ज़्यादा डिपेंड करता है नेचुरल गैस पर। इवन आप देखेंगे नॉर्ड स्ट्रीम जो पाइपलाइन है वो भी इंटरकनेक्ट की जा रही है रशिया से जर्मनी के बीच में। तो इस तरह के सिनेरियो के बीच में अगर नेचुरल गैस को यहाँ पर डिफाइन डिफेंड हम डिफेंड करते हैं तो जो ट्रांजिशनल पीरियड है, यानी या तो आप डिफेंड करिए, इसको टैग कर दीजिए, या कुछ सालों के लिए इसको अप्रूवल दे दीजिए, ताकि एक ट्रांजिशन जो होगा जितने भी रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज के अंदर उसमें हम लोग काम कर पाएँ और तब तक के लिए एक अल्टरनेट जो है वो यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो पेज नंबर 11 पर यानी वर्ल्ड अफेयर में जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है उसके बारे में ब्रीफ में हमने डिस्कशन किया।
इसके बाद पेज नंबर ट्वेल्व जो है साइंस एंड टेक्नोलॉजी, इसके बारे में कोई पर्टिकुलर इन्फॉर्मेशन नहीं है, बेसिक बेसिक सी जानकारी है। यहाँ पर जैसे क्रॉसिंग द बॉर्डर आप पढ़ सकते हैं इस तरह की छोटी इन्फॉर्मेशन को। पेज नंबर अगर आप तेरह पे देखेंगे तो एक चीज़ें जो थोड़ी सी आप पढ़ सकते हैं दैट इज़ आईपीओ रूल को लेकर, बाकी कोई पर्टिकुलर इन्फॉर्मेशन नहीं है कि जिसको लेकर हम बहुत ज़्यादा डिटेल में डिस्कशन करें, पढ़ें, ठीक है। और मैं आपको एडिटोरियल के बारे में बता दूं, एडिटोरियल जो होगा मंडे टू सैटरडे होगा, संडे को एडिटोरियल नहीं आता तो एडिटोरियल पार्ट उसमें इंक्लूड नहीं होगा, ठीक है। इसलिए हम लोग मंडे यानी तीन January 2022 से स्टार्ट करेंगे। इसके अलावा क्योंकि संडे है तो आज इकोनॉमी के पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा न्यूज़ आपको देखने को नहीं मिलेगी। ये बेसिक बेसिक सी रिलायंस का शेयर कितना है और कुछ आईपीओज को लेकर जो रूल आए हैं, इनिशियल एक तरीके से पब्लिक ऑफर होता है, ठीक है, इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग, इसको लेकर आप थोड़ा सा देख सकते हैं सेबी के क्या रूल है, securities and exchange board of India को लेकर, ठीक। अगर बात करें स्पोर्ट्स के पर्सपेक्टिव से, मैंने ये बताया कि स्पोर्ट्स में जो न्यूज़ आती है वो इम्पोर्टेंट न्यूज़ ही हम लोग कवर करते हैं, जो कि एक तरीके से बोले कि कंप्लीट आउटपुट हो। जैसे अगर आप यहाँ पर टेनिस में देखेंगे, टेनिस में बहुत सारे इवेंट होते रहते हैं, लेकिन इनमें जो ग्रैंड स्लैम्स है ये बहुत इंपॉर्टेंट, जैसे ऑस्ट्रेलियन ओपन है, फ्रेंच ओपन है, या विम्बलडन विम्बलडन है, या यूएस ओपन है। हालांकि सीक्वेंस में नहीं होगा, सीक्वेंस आप इसको करेक्ट कर लेना, बट इस तरह के जो इवेंट है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जैसे फीफा वर्ल्ड कप है, कोई आईसीसी का मेजर इवेंट्स है, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अदरवाइज जो छोटी छोटी टूर्नामेंट चलती रहती है उनके बारे में पढ़ना स्पोर्ट्स में इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ना तो वो याद रहेगी। और सिविल सर्विसेज की अगर हम बात करें, दो हज़ार इक्कीस में स्पोर्ट्स को लेकर क्वेश्चन हुए थे, बट जो स्पोर्ट्स को लेकर दो हज़ार इक्कीस में सवाल हुए थे उनका एक बड़ा रीज़न ये था कि वो मेजर इवेंट थे। जैसे अगर आप देखेंगे कि ओलंपिक जो वो एक बड़ा इवेंट हुआ था, इसलिए सवाल पूछे गए। तो हो सकता है कि जो मेजर इवेंट है उसको लेकर आने वाले टाइम में दो हज़ार बाईस में सिविल सर्विस एग्जामिनेशन के अंदर भी आपको स्पोर्ट्स के कुछ क्वेश्चन देखने को मिले, इसलिए हम उसको पार्ट को भी ब्रीफ में कवर कर रहे हैं। तो आज के द हिंदू एनालिसिस में इतना ही। थैंक यू ऑल, जय हिंद।